गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं आपका भाई ग्रीन मैन नरपत सिंह। आज मैं लेने आया हूँ खींप। खींप एक तरह की रेगिस्तान में घास है और ये घास बड़ी आयुर्वेदिक होती है। इसके देखो ये फूल लगे है, फूल के साथ फिर इसकी फलियाँ लगी, फलियाँ की बड़ी स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है और इसका वास्तविक वैज्ञानिक नाम है लेप्टाटेनिया के नाम से जाना जाता है। ये विज्ञान में नाम इसका और एक तरह का प्राकृतिक घास है। और ये हम देखो, ये मेरा काटा हुआ कल बचा हुआ है ये खींप। और इस खींप की आ, काटने के वक्त खुजली होती है इसके, और खुजली बड़ी भी ख़तरनाक होती है, सावधानी से काटा जाता है ये। ये ज़्यादातर बरसात के बाद में सर्द ऋतु में होने वाली घास है। इसके खींपड़ा भी कहते हैं बाड़मेरी भाषा में। और ये खींप बहुत ज़्यादा मात्रा में उगा हुआ है। और इस खींप को हम काट के गायों के बाड़े झोंपे तैयार करते हैं। और ख़ासकर रेगिस्तान के भारत पाकिस्तान बॉर्डर पर जो बीएसएफ की चौकियाँ होती है उसको बड़ी मज़ेदार झोपड़ियाँ बनाते हैं बीएसएफ वाले अपने फौजी भाई। ये देख सकते हो ये खींप है और इसे कहते हैं खींपड़ा। खींपड़ा यानी जैसे इसको काटेंगे नहीं तो एक यहाँ से पानी आएगा। जैसे ये काटा, ये देखो यहाँ से देखो ये पानी आएगा। जैसे अगर ये फूल टूटेगा नहीं तो भी ये थोड़ा सा देखो ये पानी पानी आएगा। इस पानी से क्या है बहुत खुजली होती है। चारों तरफ धुंध धुआं गुब्बारा उछल रहा है। देखो ये यहाँ पर ये क्या है, क्रेशर लगे हुए है। तो हम कल मैंने खूब सारा खींप काटा है और एक झोंपे का आज खींप काट लेंगे। इसकी गर्मियों के दिनों में बड़ी अच्छी कुटिया बनती है बैठने के लिए। और फौजी भाई तो हमेशा बनाते हैं बॉर्डर इलाके में। और और राजस्थान में इनको, पंजाब में भी इसको खींप कहते हैं। अलग इलाकों में अलग अलग भाषा में इसको जाना जाता है। और सुबह से मैंने थोड़ा सा खींप काटा है, बस इतना काटा है। क्यों मैं एक थोड़ी सी एक अलग कुछ बनाने में लग गया था, क्यों यहाँ पर केर थे। केर की आपको पता है कितनी स्वादिष्ट सब्ज़ी होती है, पंचोटा बनता है और एक आयुर्वेदिक सब्ज़ी होती है। ये एक केर देख सकते हो, ये केर है। और केर के नीचे जो गिरे हुए थे पके हुए ढालू, उस केर को पकने के बाद इसे ढालू कहते हैं। तो उस ढालू को मैंने एक बड़ा अच्छा ढालू का रूप दिया मैंने। ये बनाया मैंने ढालू, देख सकते हो। बड़ी मेहनत के बाद मैंने बनाया है ढालू। और ढालू बनाने हमारे भतीज का अहम रोल रहा भाई। तो ढालू खाने से पेट की बीमारी दूर हो जाती है और ये पक्षियों का स्वादिष्ट और फेवरेट व्यंजन है। और ख़ासकर तोते खूब आते हैं इस केर पर खाने के लिए। इस थार भूमि में भी अलग अलग प्रजाति के पक्षी पाई जाते हैं। और हमारे इस ब्लॉग को कुछ कमी पेशी लगी है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और सपोर्ट कीजिए हमारा भी। और दूर दूर तक नज़र आ रहा है खींपड़ा है, खींप।